Hello students, welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C first semester की बुक अलजेब्रा के चैप्टर नंबर फर्स्ट के एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के लेक्चर नंबर सेवन्थ देखेंगे और करेंगे एक्सरसाइज के क्वेश्चन। अब इससे पहले एक क्वेश्चन और है, वो हम बाद में करेंगे, आ, वो थोड़ा थ्योरम टाइप्स का है। अभी हम क्वेश्चंस करते हैं पहले। देखो क्या बोल रखा है इसके अंदर। जैसे पहले वाले क्वेश्चन थे वो हमारे सारे लास्ट जो लेक्चर नंबर सिक्स था जिसमें एक्सरसाइज के क्वेश्चन हमने स्टार्ट करे थे वो कर लिए थे। अब देखो एक्सप्रेस ए इक्वल्स टू जो हमें ये दे रखा है ए, उसको हमें एक्सप्रेस करना है as the sum of symmetric and skew symmetric matrix, symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की फॉर्म में। एग्जाम्पल्स तो मैंने आपको अच्छे से करा ही दिए थे, वैसे ही टाइप का है, इसलिए हम यहीं से करेंगे इसको। हमें इसको सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक की फॉर्म में क्या करना है, मतलब लिख के दिखाना है किस तरीके से होता था वहाँ पे A equal to one by two A plus A का transpose plus one by two A minus A का ट्रांसपोज। ठीक है, तो हमें इसको इस फॉर्म में लिख के दिखाना है, कुछ भी नहीं करना। तो ए हमें ये दे रखा है, क्योंकि हमें इसको इस फॉर्म में लिख के दिखाना है तो हमें ये वाली टर्म्स निकालनी पड़ेंगी और यहाँ पे इनकी टर्म्स की वैल्यू पुट कर देंगे तो वो हमारा हो जाएगा। ओके, तो इसके लिए हम ए प्लस ए ट्रांसपोज निकालेंगे, ए माइनस ए ट्रांसपोज निकालेंगे और वन बाई टू भी आना चाहिए, तो वन बाई टू से प्रोडक्ट कर देंगे। तो जब हमने जैसे ए हमें दे रखा था, ए ट्रांसपोज निकाला तो one three five minus six eight three minus four six five. उसके बाद हमें चाहिए ए प्लस ए का ट्रांसपोज और वन बाई टू, तो ए प्लस ए का ट्रांसपोज निकाल लेते हैं। तो ये हो गया ए, ये हो गया A transpose. One plus one two three minus six minus of three five minus of four one minus of six plus three minus of three eight plus eight sixteen three plus six nine minus four plus five one six plus three nine five plus five ten. ठीक है, तो ये हो गया A plus A transpose one by two भी चाहिए तो वन बाई टू से और प्रोडक्ट कर दी और सिर्फ टू से प्रोडक्ट हो गई तो हमारी ये टर्म इस तरीके से आ गई, हर एक टर्म में टू से प्रोडक्ट हो जाएगी। ठीक है, तो हमारी जो ये टर्म आ गई वो ये हो गई और ये सिमेट्रिक भी है। सिमेट्रिक है क्योंकि इस टर्म को हम ऐसे लिख सकते हैं, इस टर्म को यूँ लिखोगे मतलब ए का ट्रांसपोज इसमें जो इस टर्म का ट्रांसपोज है ना वापस यही आएगा, तो ये सिमेट्रिक भी होगी। तो क्योंकि इसके लिए ये भी टर्म थी, कंडीशन थी कि जो ये वाली टर्म है वो सिमेट्रिक होनी चाहिए, स्क्यू सिमेट्रिक भी होनी चाहिए। तो सिमेट्री एक तरीके से वही होता है कि यहाँ यहाँ वाली टर्म, यहाँ यहाँ वाली टर्म और ये ये टर्म इक्वल होनी चाहिए, यहाँ यहाँ वाली, ये ये वाली और ये ये वाली, तो इक्वल है। और स्क्यू सिमेट्रिक के लिए क्या होना चाहिए, यहाँ पे माइनस का चेंज होना चाहिए। जैसे यहाँ पे अगर स्क्यू सिमेट्रिक होता तो यहाँ पे या फिर यहाँ पे एक में माइनस होता, एक में प्लस होता, सिमिलर यहाँ पे एक में माइनस एक में प्लस और यहाँ पे भी एक में माइनस एक में प्लस, तो वो स्क्यू सिमेट्रिक हो जाता है। ये क्या है, सिमेट्रिक है। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए, ए माइनस ए ट्रांसपोज और वन बाई टू भी चाहिए। तो ए माइनस ए ट्रांसपोज जैसे ए की वैल्यू थी और ए ट्रांसपोज की वैल्यू थी वो माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा। फिर वन बाई टू भी करना है तो वन बाई टू की प्रोडक्ट कर देंगे हर एक टर्म के अंदर, तो ये इस तरीके से हर एक टर्म में वन बाई टू की प्रोडक्ट हो गई, तो ये आ गया। अब जो ये है वो स्क्यू सिमेट्रिक है क्योंकि देखो नाइन बाई टू यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे नाइन बाई टू, यहाँ पे इसका नेगेटिव, यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव, एक में नेगेटिव पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक है, तो वो हमारा क्या हो जाता है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स।
तो हमने ये भी निकाला, ये भी निकाला, जो ये टर्म आई है वो ये आई है और जो ये टर्म आई है वो ये आई है। तो इनको हम ऐड के फॉर्म में इसको शो करके दिखा देंगे। तो ये हो गया, इस तरीके से हमने इनको शो कर दिया, ठीक है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि जो ये ए मैट्रिक्स है उसको भी as the sum of symmetric and skew symmetric हमें क्या करना है, प्रूफ करके बताना है। तो ए वही हम क्या करेंगे, one by two A plus A का ट्रांसपोज और one by two A minus A का ट्रांसपोज निकालेंगे। तो ए हमें दे रखा है, ए ट्रांसपोज हो जाएगा इस तरीके से one zero five three minus two one six one three two seven one four minus four minus two zero. अब इसको ऐसे निकालेंगे तो हमने क्या किया, ए प्लस ए ट्रांसपोज कर दिया, इन दोनों को ऐड कर दिया। फर्स्ट टर्म फर्स्ट में two minus two eight seven minus two two eight minus three eight eight fourteen और माइनस का one seven minus of three minus of one और ज़ीरो, इस तरीके से आ गया। फिर वन बाई टू के साथ प्रोडक्ट करी हर एक टर्म के साथ, यहाँ पे one minus one four seven by two minus one one four minus three by two four four seven minus one by two seven by two minus three by two minus one by two zero, ये इस तरीके से हो गया। और देखो अब इस ये यहाँ पे ये टर्म सेम है, हमारी ये वाली टर्म सेम है, मतलब इस तरीके से ये वाली टर्म सेम है। तो अगर हमारी ये सेम है तो ये क्या हो गया, सिमेट्रिक। सिमिलर हमें क्या करना, अब ए माइनस ए ट्रांसपोज और वन बाई टू के साथ प्रोडक्ट कर देनी है। तो हमने फर्स्ट टर्म फर्स्ट में से माइनस करी, ऐसे ही माइनस करना और वन बाई टू से प्रोडक्ट कर देनी है। इनके नेगेटिव्स हैं यहाँ पे, तो ये क्या हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक हो गया। तो हमने ए को वो one by two A plus A transpose plus one by two A minus A transpose की फॉर्म में क्या कर लिया, लिख के दिखा दिया। अब अगर आपको इसका आंसर चेक करना है तो यहाँ पे नहीं करना, रफ में कहीं पे करके देख लेना। जैसे वन प्लस ज़ीरो करोगे ना तो जो ए है ना, जो आपको क्वेश्चन में दे रखा था वही आ जाएगा। जब आप इनको ऐड करोगे तो आपका वेरीफाई हो जाएगा कि आंसर सही है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, show that the element on the main diagonal of a skew symmetric matrix are all zero. वैसे तो मैंने आपको करा दिया था जब आपको मैंने बेसिक करा था, लेकिन एक बार देख लो, कुछ भी नहीं इसमें। शो करके दिखाना है कि जो एलिमेंट्स होंगे ना मेन डायगोनल के स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के, वो सारे के सारे क्या होते हैं, ज़ीरो होते हैं। कि कौन क्या डायगोनल, जो डायगोनल के एलिमेंट होंगे, कोई भी ऐसे मान लो कोई भी मैट्रिक्स है, यहाँ पे डायगोनल के एलिमेंट क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। स्क्वायर टू बाई टू के हैं तो ये ज़ीरो, थ्री बाई थ्री के तो तीन ज़ीरो, मतलब ऐसे। तो शो करके दिखाना है कि जो एलिमेंट होंगे ना मेन डायगोनल के ऑफ स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, वो सारे के सारे क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। तो हमें पता है कि जो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है वो क्या होती है, ए का transpose equal to minus of A, या फिर हम ऐसे लिख सकते हैं अगर हमारे पास ए आई जे है तो, या फिर A equal to minus of A का ट्रांसपोज, तो A I J equal to minus of A J I हो सकता है ना। तो वही हमने लिख दिया, ये आपको मैंने बता भी रखा है पहले से। अगर हमारे डायगोनल एलिमेंट्स एंटिटीज़ होती हैं, अगर हमारे डायगोनल एंटिटीज़ होती है तो ये कौन सी होती है, A one one, A two two, A three three. यहाँ पे आई और जे की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। तो फोर डायगोनल entries I equal to J. तो हमने यहाँ पे इसकी जगह A I I equal to minus of A I I for all I इधर आ गया तो two A I equal to zero, A I I क्या आ गया ज़ीरो। इसका मतलब आई की वैल्यू वन हो मतलब A one one, A two two, A three three, सारे के सारे एलिमेंट क्या हो गए ज़ीरो हो गए। तो all diagonal elements are zero. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी, अगर आपने इससे पहले सारी वीडियो देखी है तो ये आपको आता था पहले से ही। अब देखो next question, show that all positive integer power of a symmetric matrix are symmetric. Show करके दिखाओ कि सारे के सारे जो पॉजिटिव इंटीग्रल्स पावर होंगे ना सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, वो क्या होंगी, सिमेट्रिक होंगी। सारी की सारी पॉजिटिव इंटीग्रल पावर, हमें क्या करना है, इसकी पॉजिटिव इंटीग्रल पावर लेनी है किसी भी सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, वो भी क्या होंगी। देखो show that all positive integral powers of a symmetric matrix are symmetric. Show करके दिखाना है कि जो सारी की सारी पॉजिटिव इंटीग्रल पावर होंगी हमारी, पावर्स लेनी है हमें, पावर्स की फॉर्म में लेंगे हम, अगर वो हैं तो वो भी हमारी क्या होंगी, positive integral power symmetric matrix की, वो भी क्या होंगी, सिमेट्रिक होंगी। तो हमने कोई भी एक A N row square matrix ले ली, ठीक है। In general the product of any finite number of matrix is associative and we can write the product as. देखो क्या बोला है कि जैसे हम ए की पावर एम है, ठीक है, अब जैसे टू की पावर अगर हमारे पास थ्री है तो उसको हम ऐसे लिख सकते हैं two into two into two. अगर हमारे पास ए की एन है तो A into A into A into कितने टाइम्स, एन टाइम्स। अगर एम है तो कितने टाइम्स, एम टाइम्स। तो ये लिख रखा है two M factors, M times, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो A M equal to A into A into A two M factors, where M हमारा क्या है, पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। अब हमें तो इसको सिमेट्रिक प्रूफ करके दिखाना, तो हम इसका ट्रांसपोज लेंगे और वापस वही आ गया, तो ये क्या प्रूफ हो जाएगा, सिमेट्रिक। तो हमने क्या ले लिया, इसका ट्रांसपोज ले लिया। अब ए एम क्या है, A A A up to M factors तक इसका ट्रांसपोज। फिर हमें पता है ये फैक्टर कैसे खुलेगा, पीछे से, तो इसका ट्रांसपोज, इसका ट्रांसपोज, इसका transpose up to so on M. फिर हमें ये गिवन है कि कैसी मैट्रिक्स हैं ये सारी की सारी सिमेट्रिक मैट्रिक्स हैं। सिमेट्रिक मैट्रिक्स के ही पॉजिटिव इंटीग्रल पावर्स को हमें सिमेट्रिक दिखाना है, तो ये तो सिमेट्रिक है ही, तो ए का ट्रांसपोज इक्वल टू ए होगा क्योंकि सिमेट्रिक दे रखा है। तो ये ए ए ए ए, तो ये कितना टाइम्स तक है, एम टाइम्स तक है, तो ये क्या आ गया ए एम, तो ए एम का transpose equal to A M आ गया। इसका मतलब ये हमारी क्या होगी, सिमेट्रिक हो गई, क्योंकि हमें क्या कर बताना था कि जो पॉजिटिव इंटीग्रल पावर होंगी ना सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है उसकी पॉजिटिव इंटीग्रल पावर, इसको हमें सिमेट्रिक प्रूफ करके दिखाना है, मतलब इसका ट्रांसपोज करेंगे तो वापस यही आ जाएगा। तो यहाँ पे इंटीग्रल पावर आप एम एन कुछ भी ले लो, यहाँ पे बस इन्होंने एम ले रखी है तो एम से समझा दिया, एन कुछ भी ले लो आप, ठीक है। तो इस तरीके से एम टाइम्स हो गया, फिर इसका ट्रांसपोज किया तो इस तरीके से सॉल्व हो गया।
अब देखो यहाँ पे क्या है, show that all positive odd integral power of a skew symmetric matrix are skew symmetric while positive even integrals are symmetric. देखो क्या बोला है कि अगर मतलब हमारा शो करके दिखाना है कि जो सारी के सारी पॉजिटिव ओड इंटीग्रल पावर होंगी ना स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स है ए जो कि स्क्यू सिमेट्रिक है, मतलब उसका transpose equal to minus of A है, तो हमें क्या प्रूफ करके दिखाना है कि जो उसकी इंटीग्रल पावर होगी, जैसे हम ए एम लेंगे, अगर जो ये एम इंटीग्रल पावर है ना वो ओड है, अगर वो ओड है तो तो जो हमारी ये वाली जो हमारी ए एम, अगर हमारी जो एम की वैल्यू ओड है तो जो ये ए एम है वो हमारा स्क्यू सिमेट्रिक आएगा। और अगर एम हमारा इवन है, इवन है तो जो हमारा ए एम है ना वो क्या आएगा, सिमेट्रिक आएगा। ठीक है, तो हमें क्या दे रखा है कि जो ए है वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, तो A transpose equal to minus of A. अगर हमारा एम कोई भी पॉजिटिव इंटीग्रल है तो A M equal to A into A into A up to M times, उसका हम क्या कर रहे हैं, ट्रांसपोज करेंगे, क्योंकि हमें दिखाना तो वही है ना स्क्यू सिमेट्रिक या फिर सिमेट्रिक के लिए हम ट्रांसपोज यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से ए टाइम्स पीछे से ओपन करेंगे। अब की बार हमें क्या बोल रखा है कि ए का transpose equal to minus of A, क्योंकि स्क्यू सिमेट्रिक गिवन, तो minus of A minus of minus of A. अब ध्यान से देखो ये क्या होगा, माइनस वन की पावर कितने टाइम्स होगा ये माइनस एम टाइम्स, तो माइनस वन की power M into A M. अब अगर मेरा एम ओड है, अगर मेरा एम ओड है तो माइनस वन की power one three five seven कुछ भी करो तो क्या आएगा, माइनस वन से आएगा, तो माइनस ऑफ ए एम आएगा। अगर मेरा एम इवन है तो माइनस वन की पावर टू फोर सिक्स तो वो हो जाएगा पॉजिटिव। अगर मेरा एम ओड है तो ए मतलब ए एम का transpose equal to minus of A M आया। अगर एम ओड है तो ये क्या हो गया हमारा स्क्यू सिमेट्रिक प्रूफ हो गया। और अगर एम मेरा इवन है तो ये ए का transpose equal to A M हो गया, इसका मतलब ये क्या हो गया सिमेट्रिक। तो अगर मेरा एम ओड है तो ये हमारा स्क्यू सिमेट्रिक हो गया, अगर एम मेरा इवन है तो ये हमारा सिमेट्रिक हो गया। यही हमें प्रूफ करके दिखाना था। अब देखो नेक्स्ट है शो that हमें इसको हार्मिशन की फॉर्म में क्या करके दिखाना है, शो करके दिखाना है कि जो ये है ना वो क्या है हार्मिशन, और जो ये है वो स्क्यू हार्मिशन। हार्मिशन क्या होता है हमारा कि A equal to A theta, A theta मतलब उसका कॉन्जुगेट करेंगे, उसका ट्रांसपोज करेंगे तो वापस यही आ जाएगा। जैसे ए हमें दे रखा है इसका कॉन्जुगेट कर देंगे तो यहाँ पे बस आयोटा की जगह minus iota, two minus three iota, one plus iota, one iota, two plus three iota, iota की जगह माइनस आयोटा, ज़ीरो, ये हो गया। अब हम इसका ट्रांसपोज करेंगे, ये टर्म ऐसे, ये वाली टर्म ऐसे, तो ये वाली टर्म ऐसे, तो ये हो जाएगा इस तरीके से। और वापस जो हमारी ये टर्म है ये तो क्या थी, ए ही थी, इसका मतलब A equal to A theta हो गया, तो ये हार्मिशन प्रूफ हो गई। ठीक है, अब जो हमारा नेक्स्ट है उसको हमें स्क्यू हार्मिशन प्रूफ करके दिखाना है, मतलब A equal to A theta with minus या फिर minus of A equal to A theta, एक ही बात है। तो इस तरीके से हमें शो करके दिखाना है। तो ए हमें गिवन है, हम ए थीटा निकालेंगे तो ए का कॉन्जुगेट कर देंगे, आयोटा की जगह minus minus of two iota one minus iota two plus three iota minus one minus iota minus of five iota two Minus of two plus three iota minus of two zero. अब इसका ट्रांसपोज करेंगे टर्म ऐसे, ये वाली टर्म ऐसे, ये वाली टर्म ऐसे, ठीक है। उसमें से हमने माइनस कॉमन लिया तो हमारे ये क्या बन गया, ए बन गया। तो जो ए का थीटा है इक्वल टू किसके इक्वल आ गया, माइनस ऑफ ए के इक्वल आ गया, तो ये क्या हो गया, स्क्यू हार्मिशन। ओके, अब देखो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो गिवन है, if A is any square matrix, A हमारी कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है तो हमें प्रूफ करके दिखाना है A A theta and A theta A are both Hermitian, तो ये दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे, हार्मिशन हो जाएंगे। A is given to be any matrix, A कोई भी मैट्रिक्स दे रखी है, हमें क्या प्रूफ करके दिखाना है, इसको हार्मिशन प्रूफ करके दिखाना। हार्मिशन के लिए मतलब जो हमारी कोई भी, जैसे हार्मिशन क्या था, A equal to A theta था, ठीक है, मतलब हमारे पास कोई भी ये जैसे ए है और इसका क्या है थीटा, ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो हम ये वाली टर्म तो लेके चल पड़ेंगे और ये प्रूफ कर देंगे, तो हम ये लेके चल पड़ेंगे जैसे, ठीक है, इस तरीके से ले लिया। तो हमें पता है थीटा ओपन होगा पीछे से ए थीटा का थीटा इंटू में ए थीटा, ए थीटा का थीटा हमारा क्या था वापस से ए, और ये हो गया ए थीटा, तो जो ये टर्म का थीटा है वो वापस इसके इक्वल आ गया, तो ये क्या हो गया हार्मिशन। सिमिलर हम इसका भी ऐसे ही थीटा ले लेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये भी इसके इक्वल हो जाएगा, तो ये भी क्या हो गया हार्मिशन। ओके, अब देखो next, if A and B are Hermitian matrix then show that A plus B is also Hermitian. A और बी अगर हमारे पास हार्मिशन है तो A theta equal to A होगा और B theta equal to B होगा, क्योंकि हार्मिशन की तो यही कंडीशन थी। हमें प्रूफ करके दिखाना है कि A plus B is also Hermitian, मतलब कि ए प्लस बी का अगर हम थीटा करें ना तो वो ए प्लस बी के इक्वल ही आ जाए। तो ए प्लस बी का थीटा करेंगे तो ये थीटा किस तरीके से ओपन होगा, अलग अलग से A theta plus B theta. Question में गिवन है कि ए थीटा ए के इक्वल है और बी थीटा बी के इक्वल है, तो ये टर्म इसके इक्वल आ गई, तो ये हमारा क्या प्रूफ हो गया हार्मिशन, क्योंकि ए प्लस बी का theta equal to A plus B आ गया। सिमिलर अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, A and B are skew Hermitian matrix दे रखी है, स्क्यू हार्मिशन दे रखी है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन स्क्यू हार्मिशन दे रखी है तो A theta equal to minus of A और B theta equal to minus of B हो गया। हमें शो करके दिखाना है कि A plus B skew Hermitian है, मतलब कि एक तरीके से ए प्लस बी का theta equal to minus of A plus B आ जाए, ये प्रूफ करके दिखाना। तो हम ये वाले टर्म लेके चल पड़ेंगे, तो इसको जब हम ओपन करेंगे तो A theta plus B theta हो जाएगा, तो A theta plus B theta हो जाएगा। ये हमें स्क्यू हार्मिशन दे रखे थे इसलिए हमने ये कंडीशन रख ली। तो ए थीटा इक्वल टू किसके इक्वल है, माइनस ऑफ ए, और ये किसके इक्वल है, minus of B, minus common ले लो ए प्लस बी, तो ए प्लस बी का theta equal to minus of A plus B आ गया, तो ये हमारा क्या हो गया स्क्यू हार्मिशन। मतलब ए और बी अगर हार्मिशन है तो उनका एडिशन भी हार्मिशन होगा, ए और बी स्क्यू हार्मिशन है तो उनका एडिशन भी स्क्यू हार्मिशन होगा। लिखने का तरीका ये है, ऐसे लिख लेना।
ठीक है, उसके बाद देखो हमारा next question, if A and B are Hermitian, तो शो करके दिखाना है A B plus B A is Hermitian. A and B Hermitian है, अगर ए और बी हार्मिशन है तो ए का थीटा इक्वल टू ए और बी का थीटा इक्वल टू बी। हमें ये और प्रूव करके दिखाना है कि A B plus B A is Hermitian, तो इसका थीटा करेंगे और वापस यही टर्म आ जाएगी तो वो हार्मिशन हो जाएगा। तो इसका थीटा कर लेते हैं, एडिशन में तो अलग अलग ओपन हो जाएगा, तो ये ए बी का थीटा प्लस बी ए का थीटा, ये पीछे से ओपन करो बी थीटा ए थीटा, पीछे से ओपन करेंगे ए थीटा बी थीटा, तो B theta equal to B है और A theta equal to A है, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, तो ये हमारे इसके इक्वल आ गया, तो प्रूफ हो गया। ए बी माइनस बी ए, ये इसलिए जल्दी करा रही हूँ क्योंकि एग्जाम्पल्स में डिट्टो मैंने ऐसे करा दिए थे इसलिए। A B minus B A is skew Hermitian, अब हमें ये प्रूफ करके दिखाना है। तो स्क्यू हार्मिशन के लिए A B minus B A का theta equal to minus of A B minus B A आना चाहिए, तो ये हम लेके चल पड़ेंगे, ये हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो थीटा अलग अलग लिख लो, ए बी का theta minus of B A का थीटा, पीछे से ओपन करेंगे B theta A theta minus of A theta B theta, B theta किसके इक्वल होगा हमारा यहाँ पे बी के इक्वल, ए थीटा ए के इक्वल, तो B A minus A B हो गया, माइनस कॉमन लें तो ए बी माइनस बी हो गया, तो ये वाली टर्म माइनस ऑफ ये वाली टर्म आ गई, तो ये क्या हो गया skew Hermitian. B A B and A B A are Hermitian, अब हमें ये प्रूफ करके दिखाना है कि बी ए बी और ए बी ए हार्मिशन, मतलब उसका थीटा करेंगे तो वापस वही आ जाएगा। तो बी ए बी का थीटा हमने ले लिया, पीछे से ओपन करेंगे B theta A theta B theta, B theta B के इक्वल, ए थीटा ए के इक्वल, बी थीटा बी के इक्वल, तो यही आ गया, तो ये हार्मिशन हो गया। सिमिलरली इसका थीटा करेंगे तो यही आ जाएगा, तो ये भी हार्मिशन हो जाएगा। A B is Hermitian if and only if A B equal to B A. A B Hermitian सिर्फ और सिर्फ तब होगा जब A B equal to B A होगा। Since A and B are both Hermitian, तो A theta equal to A B theta equal to B. हमें क्या है प्रूफ कर, एक बार तो हम ए बी हार्मिशन लेके चलेंगे और A B equal to B A proof करेंगे, एक बार A B equal to B A लेके चलेंगे और हार्मिशन प्रूफ करेंगे। तो ए बी हार्मिशन लेंगे तो ए थी ए बी का theta equal to A B होगा और ये हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो इसको पीछे से ओपन कर दो, B theta A theta equal to A B, B theta B के इक्वल था, ए थीटा ए के इक्वल था, तो B A equal to A B हो गया। अब की बार हम ये लेके चलेंगे और इसको प्रूफ करेंगे। अगर हम ये लेके चलें तो A B equal to B A हो गया। अब हार्मिशन के लिए तो हमें थीटा चाहिए होता है, तो हमने क्या किया, ए बी का थीटा ले लिया इस तरीके से, पीछे से ओपन किया B theta A theta, B theta की वैल्यू बी, ए थीटा की वैल्यू ए, बी ए तो किसके इक्वल गिवन है यहाँ पे ए बी के, तो ए बी का थीटा किसके इक्वल आ गया, ए बी के इक्वल आ गया, इसका मतलब ए बी क्या हो गया हार्मिशन। तो यही हमें प्रूफ करके दिखाना था। अब देखो question number 15, express the following matrix as the sum of Hermitian और स्क्यू हार्मिशन। वही हार्मिशन और स्क्यू हार्मिशन क्या होगा, one by two A plus A theta और plus one by two A minus A theta. ठीक है, मैंने आपको सिखाया था एग्जाम्पल्स में भी। तो ये हमारा ए दे रखा है, पहले हम क्या निकाल लेंगे, इसका ए थीटा निकाल लेंगे, उसका कॉन्जुगेट कर दिया, seven plus four iota two three minus five iota minus of three iota minus of six iota A plus one plus four iota plus three iota two plus iota और थ्री, इस तरीके से। उसके बाद हमने इसका ट्रांसपोज किया क्योंकि हमें ए थीटा निकालना था, तो ये टर्म ऐसे, ये वाली टर्म ऐसे, ये वाली टर्म ऐसे लिख दिया। ठीक है, उसके बाद अब कुछ भी नहीं करना, ए प्लस ए थीटा करेंगे और one by two product, A minus A theta करेंगे और वन बाई टू प्रोडक्ट। तो ये ए है और ये ए थीटा है।
तो हमने ये ऐड कर दी और वन बाई टू के साथ प्रोडक्ट कर दी, ठीक है। जो हमारी ये टर्म्स हैं इस तरीके से है कि P theta equal to P है, तो हमारा ये क्या हो गया यहाँ पे Hermitian. Similar A minus A theta कर दिया और वन बाई टू के साथ प्रोडक्ट कर दिया, तो ये हमारा इस तरीके से बन गया स्क्यू हर्मिशियन। उनको ऐड की फॉर्म में दिखा दिया। यही हमें क्या करना था इस क्वेश्चन के अंदर, एक्सप्रेस करके दिखाना था। सिंपल कैलकुलेशन वो आप कर सकते हैं। देखो express the matrix A in the, ये जो आपका लास्ट एग्जांपल कराया था मैंने आपको इसी फॉर्म में करवाया था, ये वही क्वेश्चन है। पी प्लस आयोटा क्यू की फॉर्म में लिखना है, जहाँ पे पी रियल और सिमेट्रिक है, क्यू रियल और स्क्यू सिमेट्रिक है। तो ये ए हमें दे दिया, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं two plus zero iota, three plus two iota, five zero plus five iota, three minus two iota, four plus zero iota, four plus seven iota, zero minus of five iota, four minus of seven iota, eleven plus zero iota. अब जो आयोटा वाली टर्म है वो इधर और जो सिंपल जो रियल टर्म्स है वो यहाँ पे इस तरीके से हमने लिख ली। फिर हमने यहाँ से आयोटा कॉमन ले लिया। अब ये तो पी है, ये क्यू है, पी प्लस आयोटा क्यू की फॉर्म में हमने लिख के दिखा दिया। अब हम ये और प्रूव कर देंगे कि पी जैसे रियल तो है ही, पी क्यू भी रियल है, ये और प्रूव करना रह गया पी सिमेट्रिक है और क्यू स्क्यू सिमेट्रिक है। तो पी जो हमारा सिमेट्रिक है क्योंकि ये वाली टर्म, ये वाली टर्म, ये वाली टर्म क्या है, इक्वल है, तो ये क्या हो गया सिमेट्रिक। और ये स्क्यू सिमेट्रिक है क्योंकि इसका नेगेटिव, इसका नेगेटिव और इसका नेगेटिव यहाँ पे है, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक हो गया। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, इसका ट्रांसपोज करेंगे तो वापस यही आएगा, इसका ट्रांसपोज करेंगे तो नेगेटिव ऑफ यही आ जाएगा, तो वो क्या हो जाता है स्क्यू सिमेट्रिक। ओके, तो ये थी आपकी exercise one point two. Thank you guys for watching my video. Please do like and subscribe to my channel. Thank you so much.